हेलो स्टूडेंट्स, मैं doctor Nisha Goyal, Associate Professor Political Science, RD Girls College Bharatpur. हम लोग पढ़ रहे हैं B A Part -2 के सेकंड पेपर में भारतीय राज व्यवस्था के अंतर्गत आतंकवाद। आज हम देखेंगे आतंकवाद के मूलभूत कारण। देश में आतंकवाद की जो गंभीर स्थिति है, वह स्थिति उन मूलभूत कारणों के संबंध में सोचने के लिए बाध्य करती है जिन्होंने भारत के विभिन्न क्षेत्रों में आतंकवाद को जन्म दिया और उसे बनाए रखा। आतंकवाद के लिए उत्तरदायी कारणों की विवेचना कई प्रकार से की जा सकती है। नंबर एक, शोषण और अन्याय की प्रवृत्ति। कोई भी विवेकशील व्यक्ति किसी भी रूप में आतंकवाद और आतंकवादी तौर तरीकों का किसी भी रूप में समर्थन नहीं कर सकता, लेकिन यह तथ्य है कि आतंकवाद की इस स्थिति के लिए केवल आतंकवादी ही दोषी नहीं है। इस देश में सदियों से अन्याय और शोषण तो चला ही आ रहा है। स्वतंत्रता प्राप्ति और नवीन संविधान को लागू करने के बाद भी इसमें कोई कमी नहीं आई है। हमने सामाजिक आर्थिक न्याय के केवल नारे लगाए हैं, उस दिशा में कोई ठोस कार्य नहीं किया है। राज्य विधानमंडलों ने अनेक भूमि सुधार कानून पारित किए, लेकिन उनमें से अनेक कानून केवल कागजों पर ही हैं और भारतीय संघ के अनेक राज्यों में भूमिहीन कृषकों की स्थिति में अब तक कोई सुधार नहीं हुआ है। सत्ता के गलियारों में शोषित वर्ग की आवाज़ की कोई चिंता नहीं की जाती। जब तक विस्फोट ना हो, शासक समस्या की ओर आंखें मूंदे रहते हैं। इस प्रकार की समस्त परिस्थितियों में आतंकवादी सही या गलत रूप में सामान्य जनता को यह विश्वास दिलाने की कोशिश करते हैं कि वे आतंकवादी नहीं वरन अन्याय के विरुद्ध संघर्ष करने वाले जुझारू लड़ाके हैं। और जब कभी आतंकवादी ऐसा विश्वास दिलाने में सफल हो जाते हैं, आतंकवाद की शक्ति बहुत अधिक बढ़ जाती है। नंबर दो, नवयुवक वर्ग में तीव्र असंतोष। शिक्षित बेरोजगारों, समस्त सामाजिक व्यवस्था में विद्यमान आपाधापी तथा अन्य कुछ बातों ने शिक्षित और अर्धशिक्षित नवयुवक वर्ग में तीव्र असंतोष उत्पन्न कर दिया है। एक अनुमान के अनुसार भारत में लगभग दो करोड़ तो शिक्षित बेरोजगार हैं। शिक्षित, अशिक्षित, पूर्ण बेरोजगार और अर्ध बेरोजगार सब मिलाकर के यह संख्या पंद्रह करोड़ के लगभग है। बेरोजगारों की यह स्थिति आतंकवाद का बड़ा आधार तैयार करती है। जब नवयुवक वर्ग यह देखता है कि योग्यता के बावजूद अच्छी नौकरी प्राप्त करना बहुत अधिक कठिन कार्य है, मेहनत मजदूरी या नौकरी के आधार पर सम्मान और सुविधाजनक जीवन जी पाना बहुत अधिक कठिन है, वो ये भी देखते हैं कि तस्कर और नशीले पदार्थों के व्यापारी मौज कर रहे हैं, तो वो इन कार्यों की ओर आकर्षित होते हैं। यह तथ्य है कि तस्करी, नशीले पदार्थों का व्यसन और व्यापार तथा आतंकवाद में सीधे संबंध की स्थिति है। आतंकवादी तस्करों का अपने लिए प्रयोग करते हैं और तस्कर आतंकवादियों का।
हेरोइन और अन्य नशीले पदार्थों के व्यसन से ग्रस्त नवयुवक आतंकवादियों के हाथ की कठपुतली बन जाते हैं और आतंकवादी गतिविधियाँ बहुत अधिक बढ़ जाती हैं। नंबर तीन, अवैध शस्त्र निर्माण और शस्त्र भंडार। आतंकवादी गतिविधियों के बढ़ने का एक प्रमुख कारण यह है कि भयानक और आधुनिकतम शस्त्र अवैध रूप से प्राप्त कर लेना बहुत अधिक सरल हो गया है। कश्मीर के आतंकवादियों के पास देशी और विदेशी हथियारों की भरमार दस वर्षों से समाचार छप रहे थे, मगर वास्तविकता यह है कि जम्मू कश्मीर से लेकर तमिलनाडु तक शायद ही कोई ऐसा राज्य हो जहाँ अवैध हथियारों का निर्माण या धंधा ना हो रहा हो। उन्नीस सौ अट्ठावन में केंद्र सरकार ने यह निर्णय लिया था कि हथियारों का निर्माण केवल सार्वजनिक क्षेत्र के कारखाने करेंगे। उद्देश्य यह था कि हथियारों के निर्माण पर पूरा पूरा नियंत्रण रहे, लेकिन पता नहीं किस प्रकार के प्रभाव में आकर इस निर्णय पर कभी अमल नहीं किया गया। देश में 133 गैर सरकारी कारखाने हथियारों का निर्माण करते हैं। निजी उद्योगों की बड़ी संख्या में हथियार बनाने के लाइसेंस कैसे मिलने लगे, इसकी जाँच होनी चाहिए। भारत में तो स्थिति यह है कि अत्यंत आधुनिक प्रकार के हथियार चोरी छिपे खरीदे जा सकते हैं, जिनमें ए के फोर्टी सेवन, क्लासिनिकोव रूसी राइफल और एम वन अमेरिकी मशीन पिस्तौल जैसे अत्यंत घातक हथियार भी शामिल हैं। ऐसे में यदि दिहाड़ी पर हत्या करने और करवाने वाले, सांप्रदायिक दंगा करने वाले, सार्वजनिक इमारतों और पुलों को उड़ाने वाले लोगों का एक पेशेवर वर्ग देश में पैदा हो गया हो तो आश्चर्य क्या है। नंबर चार, शासक और शासित में संवादहीनता की स्थिति और शासक वर्ग की संवेदन शून्यता। लोकतंत्र एक ऐसी शासन व्यवस्था है जिसमें शासक और शासित के बीच निरंतर संपर्क की स्थिति होनी चाहिए। शासन में जनता के दुख दर्द के प्रति संवेदनशीलता होनी चाहिए और जनता को विश्वास होना चाहिए कि चाहे कुछ समय लग जाए लेकिन शासक वर्ग उनकी बात पर विचार करेगा। यदि ऐसी स्थितियाँ हों तो जनता धैर्य नहीं खोती और उचित मार्ग पर बनी रहती है। लेकिन तथ्य यह है कि भारत के शासक वर्ग में संवेदनशीलता का नितांत अभाव है। वे तो विलासिता और शान शौकत के घेरे में बंद हैं। राजनीतिक धरपटक उनका सर्वोच्च धर्म है और जनता के सुख दुख से उन्हें कुछ भी लेना देना नहीं है। रजनी कोठारी ने लिखा है, राज्य और राज्य सत्ता का अभिजन वर्ग के छोटे से गुट द्वारा अपहरण कर लिया गया है और उनके द्वारा राजसत्ता का प्रयोग अपने ही विशेषाधिकारों और स्वार्थों को पूरा करने के लिए किया जा रहा है। नंबर पाँच, दलीय राजनीति, चुनावी राजनीति और शासक वर्ग द्वारा संवैधानिक प्रावधानों का दुरुपयोग। आज के आतंकवाद के लिए यदि किसी एक तत्व को सबसे अधिक प्रमुख रूप से उत्तरदायी ठहराया जा सकता है तो वह है दलीय राजनीति, चुनावी राजनीति और शासक वर्ग द्वारा संवैधानिक प्रावधानों का दुरुपयोग। आज राजनीति हमारे समस्त जीवन पर छा गई है और राजनीतिक दलों तथा राजनीतिक संभ्रांत वर्ग के संबंध में स्थिति यह है कि वे चुनाव जीतने के लिए कोई भी मार्ग अपनाने से नहीं चूकते। राजनीति में संलग्न व्यक्ति व्यक्तिगत और राजनीतिक लाभ के लिए अपराधी एवं आतंकवादी तत्वों को प्रश्रय देते एवं प्रोत्साहित करते हैं और शासक दल तथा विपक्षी दल सभी चुनावी राजनीति के मोहरों के रूप में आतंकवाद का इस्तेमाल करने की बात सोचते हैं और करते हैं। यह बात दूसरी है कि एक राजनीतिज्ञ का सहारा पाकर आतंकवादी तत्व स्वयं को प्रश्रय देने वाले राजनीतिज्ञों के लिए संकट का कारण बन जाते हैं। पिछले वर्षों में संवैधानिक प्रावधानों, विशेषतया राज्यों में राष्ट्रपति शासन लागू करने के प्रावधान अनुच्छेद तीन सौ छप्पन का खुलकर दुरुपयोग हुआ है। खालिस्तान की मांग को प्रत्यक्ष या परोक्ष रूप में समर्थन देना, भारत में सिखों के दमन की बात कहने लगते हैं। इसी प्रकार जम्मू कश्मीर राज्य में उन्नीस सौ चौरासी में फारूक अब्दुल्ला सरकार को बर्खास्त करने का कोई उचित और पर्याप्त कारण नहीं था। उन्नीस सौ अट्ठानवे को राज्यपाल रोमेश भंडारी द्वारा उत्तर प्रदेश की कल्याण सिंह सरकार को उसे अपना बहुमत सिद्ध करने का मौका दिए बिना ही बर्खास्त करना लोकतांत्रिक मान्यताओं और संवैधानिक मर्यादाओं का स्पष्ट उल्लंघन था। जानकार सूत्र बताते हैं कि जम्मू कश्मीर राज्य में तो चुनावों की वैधता पर संदेह उत्पन्न होने के भी कारण हैं। नंबर छः, सर्वव्यापक भीषण भ्रष्टाचार, शासक वर्ग की कथनी और करनी में भीषण भेद और नैतिक आदर्शों का नितांत अभाव। भ्रष्टाचार तो सदैव से था और विश्व के अन्य देशों में भी है, लेकिन पिछले कुछ वर्षों से भारत में अत्यधिक व्यापक रूप में और उच्चतम स्तर से लेकर निम्नतम स्तर तक भ्रष्टाचार ने अपने भीषणतम रूप में घर कर लिया है। नवयुवक वर्ग राजनीतिज्ञों और अन्य धनाढ्यों के वैभव और शान शौकत को देखकर भौचक्का है। राजनीतिज्ञों, उच्च नौकरशाहों और उद्योग तथा व्यापार से जुड़े व्यक्तियों के आचरण को देखकर उसके मन मानस में देश हित की भावना कमजोर हो गई तथा नैतिक अनैतिक प्रश्न ही नहीं रहा। शासक वर्ग की कथनी और करनी में जो भारी भेद है, उसने नवयुवक वर्ग में भारी आक्रोश भर दिया है। यह नवयुवक वर्ग जब देखता है कि तस्कर, माफिया, अपराधी तत्वों या आतंकवाद से जुड़कर थोड़े समय के लिए ही सही उच्छृंखल मौज मस्ती का जीवन अपनाया जा सकता है, तो वह इसकी ओर आकर्षित हो जाता है। आतंकवाद की स्थिति यह है कि आतंकवादी बनना या आतंकवादी गिरोह का सदस्य बनना भले ही सरल हो, लेकिन उससे बाहर निकलने का कोई रास्ता नहीं होता। अभिजन वर्ग का जीवन व्यवहार नवयुवकों में भारी नैतिक गिरावट पैदा कर रहा है। नंबर सात, प्रशासन की विभिन्न इकाइयों में सहयोग का अभाव और कानून तथा न्याय व्यवस्था में कमियाँ।
विभिन्न देशों की पुलिस बल, सीमा सुरक्षा बल, आवश्यकता अनुसार अर्धसैनिक बलों में उचित सहयोग, गुप्तचर पुलिस कार्यकुशलता, राजनीतिक कार्यपालिका की कोई स्पष्ट नीति, वह स्पष्ट निर्देश देने में समर्थ और न्याय व्यवस्था ऐसी जो कि आतंकवादी तत्काल दंडित हों और निरपराधी शीघ्र मुक्ति प्राप्त करें, होनी चाहिए। लेकिन भारत में तो इनमें से कोई भी बात नहीं है। नंबर आठ, आर्थिक क्षेत्र में संतुलित विकास का अभाव। भारत के विभिन्न क्षेत्रों में आर्थिक असंतुलन की स्थिति है। महाराष्ट्र जैसे अपेक्षाकृत संपन्न राज्य है, लेकिन उसका विदर्भ क्षेत्र आर्थिक विकास की दृष्टि से बहुत पीछे है। असम में पेट्रोल जैसी प्राकृतिक संपदा है, लेकिन इसका लाभ असम को कम मिलता है। बिहार, मध्य प्रदेश, उड़ीसा, पश्चिमी बंगाल के जनजातीय क्षेत्रों, उत्तर पूर्वी भारत के सात राज्यों और तेलंगाना क्षेत्र आदि के विकास की ओर हमारा ध्यान नहीं गया है। हमें इन सभी क्षेत्रों को केंद्र सरकार पर आश्रित बनाए रखा है। यदि इन क्षेत्रों में आतंकवाद पनपता है तो इसके लिए अकेला व्यक्ति या केवल ये क्षेत्रीय दोषी नहीं है, वरन समूची व्यवस्था ही दोषी है। नौ, आतंकवादियों को विदेशों से प्राप्त भारी सहायता और प्रोत्साहन। आज विश्व के अनेक देश आतंकवाद से पीड़ित हैं। ऐसी स्थिति में होना यह चाहिए कि विश्व के विभिन्न देशों की सरकारें आतंकवाद को नेस्तनाबूद करने में एक दूसरे के साथ सहयोग करें। लेकिन स्थिति यह है कि अनेक देशों की सरकारें आतंकवादियों को सैनिक प्रशिक्षण, शस्त्र सामग्री, शरण स्थली आदि की सहायता देकर आतंकवाद को प्रोत्साहित करती हैं। भारत के आतंकवादी गुटों को विदेशी शक्तियों का प्रत्यक्ष या परोक्ष समर्थन प्राप्त होता रहा है। इस सदी के छठे सातवें दशक में उत्तर पूर्व में नागा और मिजो विद्रोहियों को पड़ोसी देश चीन और बर्मा तथा पश्चिम की कुछ तथाकथित धार्मिक संस्थाओं से नैतिक और आर्थिक समर्थन तथा शस्त्र सहायता मिलती थी। कम से कम भारत का एक पड़ोसी देश पाकिस्तान खालिस्तान समर्थक आतंकवादियों और जम्मू कश्मीर राज्य के आतंकवादियों को सभी संभव सहायता देता रहा है। यह बात अब किसी से छिपी नहीं रही है कि खालिस्तानी उग्रवादियों के विदेशी संपर्क हैं। यह बात भी अब नितांत स्पष्ट हो गई है कि पंजाब के आतंकवादियों और जम्मू कश्मीर के आतंकवादियों को पाकिस्तान में सैनिक प्रशिक्षण, आधुनिकतम शस्त्र सामग्री, बड़ी मात्रा में आर्थिक सहायता और शरण स्थल प्राप्त होते रहे हैं। आज भी यही स्थिति है। भारत के प्रति पाकिस्तान का यह स्पष्टतया अमैत्रीपूर्ण कार्य है और पाकिस्तान की इस भूमिका के कारण भारत में आतंकवाद की स्थिति ने बहुत गंभीर रूप ले लिया है। ये थे आतंकवाद के कुछ मूलभूत कारण। अगले लेक्चर में हम देखेंगे इनका निवारण या आतंकवाद को नियंत्रित करने के उपाय। धन्यवाद।